कि अधियुक्त आप सब्सक्राइब को स्वागत आप सभी का मेरे चैनल अनुतमा ब्लोग्स के एक और नए वीडियो में तो आप लोग देख पार हो मैं आज अच्छी से तैयार हो गई हूँ क्यूंकि आज करबा चौत है और करबा चौत को बहुत ही दुनदाम से हम लोग प करवा माता के लिए है तो आप लोग नगता है और आज का पुरा करवाजथ सत्य दो देख आना मैंने करवा माथा के पूजा के लिए हापसारे ताहरीप और आप लोग देख सकते गर curator की खटब कर्वा माता की फोटों चपक दिया और यह सामने उनके, जो गरहांगे मैंने ज़ला दिया, हिहांसे. आंप छर्वोट की पूजा के लिए सवागान को जो सिंगार की जरूरत पड़ता है पुजा के लिए भो भी अनले रख दिये और यहां पर देखे आभी मैं पूजा करके करवा चत की ब्रत्त कथा की किताब पढ़ रही हूँ तो आप लोग बताना आप लोगों को हमारी ये पूजा कैसे लग रहे हैं तो फ्रेंज देखे यहां पर मैंने नीचे करवा मता की पूजा कर लिये हैं अभी हम लोग उपर जाएंगे अपने चत पर उपर जाके चांद भी निकालाए हैं हम चांद की पूजा करेंगे और इनके मेरे पती देप के भी पूजा करेंगे करके फिर हम लोग नीचे आ रहे हैं तो आप लोग बने रहें और देखते रहें पूजा करके और किताब परके मैं उपर आई हूं अपने छात पे यो अपने घर के चात पे है बहा पे मैं आई हूं। पूजा करने क्योंकि चांद भी निकालाए हैं तो यहां पे देखिए मेरे हजबन और मैं यहां पे चांद के पूजा कर रही हूँ और ऐसे दूर से पूजा करना पड़ता है करबा चौत के दिन तो आप लोग देखिए हमारी यह पूजा और यह आज का यह चांद कितना सु तो आप लोग देखिए हमारी यह पूजा कैसे लग रहे हैं फ्रेंस यहां पे देखिए मैं करबा माता को पूजा करके अभी उपर आके जो चांद के पूजा कर रही हूँ तो यहां पे अभी च्छलने से मैं चांद के मूँ देखके फिर अपने पती का मूँ देखूंग और चलनी में दिये लगा के ऐसे ही चालने से मूह देखना पड़ता है फिर अपने पती को चान के मूह देखना पड़ता है तो आप लोग देखिए यह जो तेवहारे कितना सुंदर और कितना अच्छा लगता है तो देखिए आप मैं चालने से चान के मूह देखे आपने पत तो आप लोग देखिए हमारा यह पूजा कैसा लग रहे हुँ तो देखिए हमको कैसा लग रही हुआ कैसा, दो साइब। पूजा करके और अपने पती के पूजा करके मैं इनके हातों से यहां से पानी पिकके आपने ब्रत खोल रही हूँ और सारा दिन बाद पानी पीने के बाद बहुत ही अच्छा लगता है उनके हाथ से पानी पिके और यहां पे देखिए आप उन्होंने मुझे मिठाई खिला दे रहा है क्योंकि पानी पिला के और मिठाई खिला के ब्रत खोलना पड़ता है तो आप लोग देखिए कैसा लग रहा है को शेला को शेंखिए हैानी मेरा बाद्डे थे तो वर्ट्डे के दिन मेरे हजबेन ने केक लेकर आये थे तो हमने सोचा काल करबाचो ठे और कर वंद के दिन हम लोग केक काटिंग कर बाद्डे को को सेलिब्रेशन करेंगे तो अभी हम लोग हमारे केक को काटिंग करेंगे तो आप लोग बने रही है और देखते रहे हैं कि अधिक काटिंग कर लिया और यहां पर मेरे हजबन मुझे पहले केक खिला दिये फिर मैं इनको केक खिला रही है यहां पर देखिए मेरे बेटे भी मुझे केक खिला रहे हैं तो आप लोग देखिए हमारा यह चोटा सेलिब्रेशन आप लोगों को कैसे लग रहे है कि अधिक कर दिया यहां पर लोगों के लोगों कर दो दो दोगज हैं गवरे यहां बहुएएब्रेशन एचरिए अम लोगों नी क कटिंग करके, अब हम लोग जा रहे हैं भोपाल के तरह पीयानी लाल-घाटी में, और हम लोग जा रहे हैं कुछ खाने के लिए, मतलब नात के जो डीनर है कर्वा कोछवत के दिन का, तो हम लोग डीनर हर वारी रेस्टोरेंट पर आके रात को करते हैं तो हम लोग आये हैं लालगाटी के शर्मा विष्णु रेस्टोरेंट में तो यहां पर देखिए हम लोग जा रहा है और बहुत ही ज़्यादा भीरे क्योंकि यहां के लोग सबी पूजा करके यहीं पर रेस्टोरेंट में खाना खाने आते हैं तो हम लोग भी आ चुके हैं और हमारे खाना भी आ गये हैं तो आप लोग देखिए हम लोग अभी हमारे डिनर करते हैं और आप लोग बताना आप लोगों को हमारा ये कॉर्वाचत वाला वीडियो आप लोगों को कैसा लगा और अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो इस वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजेगा और मेरे चैनल अनुतमा ब्लोग्स को जरूर सस्क्राइब कर दीजिएगा और मैं फिर मिलती हूँ आप लोगों से फिर एक नियाई भीडियो लेके तब तक के लिए बाई बाई हैपी करवज़ों कर दो कर दो कर दो दोगो ऑनले ढाई हैँ कर दो दो एक नियाई हैँ झाल बाई है बाई हैँ झाल झाल